असलाम उलेकुम वरक्मत उल्लाही वर बरकातू दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं मौबली चिंग का शिकार हुए ज्यारकंड के शहीत तबरेज अंसारी के बारे में सलमान खान ने तबरेज के घर वालों को दो लाक रुपे की मदद दी कोई कहता है 20 लाक की मदद की किसी ने लिखा 22 लाक की मदद की और एक ने तो 12 करोड रुपे तक की मदद बताई दोस्तो मैं आप सभी से ये पूछना चाहता हूँ कि अभी तक सलमान खान का कही पर भी कोई इस्टेंटमेंट आया या नही तो फिर कैसे ये ख़बरे वाइरल हो रही है ऐसे मेसेज को फोरड करने वालों से मैं पूछना चाहता हूँ कि उन लोगों को शर्म नहीं आती य उनका जमीर मर चुका है अगर आप मरहून तब्रेज अंसारी की कोई मदद नहीं कर सकते तो कम से कम उनकी मोत का मजाग तो न बनाएं शर्मानी चाहिए ऐसे लोगों को अगर खुदा न करे आप लोगों में से किसी के साथ ऐसा हो और हम सब मिलकर आपका ऐसा मजाग बनाएं तो सोचो आप लोगों को कैसा लगेगा आप पर क्या बितेगी अगर आप सल्मान खान के फेन है तो वो आपका परसनल मामला है लेकिन आप उन्हें तबरेज अन्चारी के साथ क्यों जोड रहे हैं और उन्हें तो हर न्यूज और उन्हें तो दूर दूर तक तबरेज से कोई लेना देना नहीं है और अगर कोई मदद होती तो क्या उसका कोई ओफिशल अन्चारी के लिए कुछ करना है तो उन्हें लोगों का साथ दे जो तबरेज के लिए आवाज उठा रहे हैं उनके लिए इसाले सवाप करें उनके लिए फातिया दूरूत करें कुरान इपाक बख्षा है आप लोगों से घरों से तो निकला नहीं जाता और यहां वहां की बाते फैला रहे हैं दोस्तो ऐसा ना करें और हो सके तो उनकी मदद करें फालतु की बाते इदर उदर ना फैलाएं अगर मेरी बात किसी को बुरी लगी हो तो माफ कीजिएगा अल्ला आफिस